नमस्कार मित्रों, मैं Dr. Shivendra Mishra. आज का विषय मित्रों बहुत ही रोचक है। आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे एक व्यक्ति सरकारी नौकरी पाता है और सरकारी नौकरी में भी कैसे एक व्यक्ति IAS officer बनता है, जो कि भारत की गवर्नमेंट जॉब में सर्वोच्च जो नौकरियां हैं वो IAS सर्विसेज होती हैं। तो हम ये आज देखेंगे कि कैसे IAS officer बना जा सकता है, क्या ग्रह स्थितियां होती हैं कुंडली में कि वो व्यक्ति को IAS officer बनाती हैं, कुंडली में कौन से ग्रह कमज़ोर हैं जिनको सपोर्ट करके जो लोग तैयारी कर रहे हैं IAS की, UPSC की तैयारी में लगे हुए हैं, उनके लिए वीडियो बहुत ही यूज़फुल है, बहुत ही रोचक है, बहुत ही जानकारी से भरा हुआ है। तो ऐसे लोगों को हम उपाय भी बताएंगे मित्रों अपने वीडियो में कि अगर उनके ग्रह या कुंडली में कुछ ग्रह बाधक हो रहे हैं तो उन उपायों को करके कैसे वो अपने लक्ष्य को पूरा कर सकते हैं। यहाँ एक बात ध्यान देने वाली है मित्रों कि जो तैयारी, जो प्रिपरेशन आवश्यक है एक IAS officer बनने के लिए, वो क्राइटेरिया आपको पूरा करना ही पड़ेगा। अगर आप सोचें कि केवल उपाय करके और केवल ग्रह स्थितियों के आधार पर हम IAS बन जाएंगे तो ऐसा नहीं होता है। आपको तैयारी तो करनी ही होगी। हाँ, उस तैयारी में जो बाधाएं आ रही हैं या किस तरह की बाधाएं आ रही हैं, ये जानकर उन बाधाओं को दूर करके आप उसका लाभ उठा सकते हैं। तो इस वीडियो में बने रहिए हमारे साथ अंत तक, क्योंकि इसमें हम आपको ग्रह स्थितियों के साथ बताएंगे कि कैसे एक व्यक्ति IAS officer बनता है। साथ ही हम यहाँ पे एक भारत के टॉप ऑफिशियल की कुंडली का रिव्यू भी करेंगे कि कैसे उनकी कुंडली में जो ग्रह योग बने थे कि वो एक IAS officer बन गए और वो भी इतने सर्वोच्च संस्था में सर्वोच्च स्तर पर पहुँच गए। तो ये सारी चीज़ें प्लस साथ में हम इसमें कुछ उपाय भी देंगे कि कैसे आप उन उपायों को करके एक IAS officer बनने की राह में एक कदम और आगे बढ़ा सकते हैं। साथ ही एक बोनस टिप्स होगा मित्रों जो इस वीडियो में मैं आपको दूंगा, तो आप हमारी वीडियो में अंत तक बने रहें क्योंकि वो बोनस वीडियो आपको, वो बोनस टिप्स आपको कहीं भी मैं दे सकता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का अपना विषय कि कैसे IAS officer बने या ग्रह स्थितियां कैसे व्यक्ति को IAS officer बनाती हैं। तो मित्रों, आज हम जिस व्यक्ति की कुंडली का रिव्यू करने वाले हैं वो हमारे भारत के कैबिनेट सेक्रेटरी हैं मिस्टर राजीव गौबा। इनका जन्म, इनके बारे में थोड़ा सा ब्रीफ में जान लेते हैं। इनका जन्म जो है वो आपका 15 अगस्त सन 1959 में हुआ था। वर्तमान में झारखंड, उस समय में बिहार था। आपके बिहार कैडर के मतलब ये IAS officer हैं, 1982 बैच के IAS officer हैं। ये होम सेक्रेटरी भी भारत के रह चुके हैं। वर्तमान में ये कैबिनेट सेक्रेटरी हैं। ये मतलब टॉप ऑफिशियल्स जो होते हैं, जो पूरे एक संस्था को, भारत जैसी पूरी संस्था को चला रहे होते हैं, ये उनमें से एक है मित्रों। तो ये बहुत ऊंची पोजीशन पे हैं।
तो इनकी कुंडली में मित्रों एक चीज़ ये है कि जैसे 15 अगस्त मैंने बताया, 15 अगस्त सन 1959 है, इनका एग्जैक्ट टाइम नहीं मिल पाया है। तो देखिए भारतीय ज्योतिष शास्त्र है, इसमें एक सुदर्शन चक्र पद्धति होती है कि उसमें हम लग्न को मानकर भी रिव्यू करते हैं, सूर्य कुंडली को भी मतलब लग्न मानकर का रिव्यू करते हैं और चंद्र कुंडली का भी रिव्यू करते हैं। तो जब इन तीनों से कोई एक कंक्लूजन एक सेम निकलता है तो उसका प्रेडिक्शन होता है कि ये आपके जीवन में ऐसी ऐसी घटना घटित होगी। तो यहाँ क्या है, क्योंकि इनकी एग्जैक्ट बर्थ टाइम नहीं है हमारे पास, तो हम इनके सूर्य कुंडली या चंद्र कुंडली में से किसी एक को लेकर चलेंगे। अब यहाँ एक चीज़ ये आती है कि इनकी सूर्य कुंडली लें या चंद्र कुंडली लें, किसको हम मानकर रिव्यू करें। तो यहाँ देखिए क्या है कि सूर्य इनकी कर्क राशि में है, ठीक है, तो कर्क राशि जो है इनकी सूर्य कुंडली हो गई। चंद्रमा इनकी धनु राशि में है, तो धनु राशि इनकी चंद्र लग्न हो गई। तो अब क्या है, इनमें से देखते हैं कौन सा बलवान है, उसी को हम मानकर आगे चलेंगे। तो देखिए कुंडली में क्या है कि लग्न लग्नेश भाव और भावेश यदि बलवान हो तो वो लग्न बलवान होती है। जैसे अब यहाँ पे देखते हैं कि सूर्य जो है वो कर्क राशि में है, सूर्य के साथ में यहाँ पे इनकी कुंडली देखिए मैं यहाँ पे लगा दे रहा हूँ, जिससे आप देखते जाएंगे और उसको समझते जाएंगे तो वो कोरिलेट होता रहेगा और आप उसको अच्छी तरह से समझ पाएंगे। देखिए यहाँ पे सूर्य जो है वो कर्क राशि में है, ठीक है। कर्क राशि में का राशि स्वामी जो है वो चंद्रमा है, यानी भाव और भावेश। तो जो लग्न भाव है यानी कर्क राशि है, उसमें देखिए सूर्य के साथ में बुध भी बैठे हैं, वक्री बुध हैं, बलवान बुध हैं। तो बुध एक शुभ ग्रह होते हैं, नैसर्गिक शुभ ग्रह होते हैं। तो एक बलवान शुभ ग्रह बैठा हुआ है कुंडली में, तो लग्न मजबूत हुई कि जो चंद्र लग्न है यहाँ पे चंद्रमा के साथ में शनि बैठे हैं, तो भाव और भावेश ये चंद्र कुंडली के दोनों खराब हो गए। तो यहाँ पे इस आधार पे सूर्य कुंडली ज़्यादा मजबूत सिद्ध हुई। साथ ही ये जो सूर्य कुंडली है सूर्य लग्न को मान के, तो केंद्र में Guru बैठे हुए हैं चतुर्थ भाव में, तो तो लग्न से केंद्र में यदि शुभ ग्रह बैठे हों तो भी लग्न बलवान हो जाती है। तो इस आधार पर भी ये देखा जाए तो सूर्य लग्न ही मजबूत हुआ, तो इसलिए हम सूर्य लग्न को ही कुंडली मानकर इसका प्रेडिक्शन आगे करेंगे और देखेंगे कि किस हिसाब से ये एक IAS officer बन गए।
तो मित्रों देखिए, इसमें क्या है कि सरकारी नौकरी का योग पहले हम देखेंगे कि किस प्रकार से सरकारी नौकरी का योग बनता है कि इनको सरकारी नौकरी मिल गई, वो हम बाद में देखेंगे कि इनको IAS ही क्यों बने। ठीक है, तो पहले सरकारी नौकरी का योग देखते हैं। तो कुंडली में क्या है कि दशम भाव यानी जो आपके कर्म भाव के स्वामी है, यानी जहाँ पे एक नंबर लिखा हुआ है वहाँ के स्वामी Mangal है। Mangal क्या है, पांचवें भाव राशि में बैठे हुए हैं, यानी सिंह राशि में बैठे हैं द्वितीय भाव में, शुक्र के साथ में और पूर्ण युति में है। ठीक, तो यहाँ पे तो एक योग बन गया, जैसे एक आपका चतुर्थ भाव और Mangal इस कुंडली में जैसे योग कारक हुए सूर्य कुंडली में, दशम भाव के और पंचम भाव के, ये योग कारक होते हुए द्वितीय भाव में चतुर्थेश शुक्र के साथ में पूर्ण युति में बैठ गए। तो एक तो ये बलवान योग हुआ आय के लिए और नौकरी के लिए। दूसरा ये है कि दशम भाव यानी Mangal का संबंध देखिए सूर्य से बन गया, ठीक है, तो सूर्य जो है वो अति आवश्यक अति आवश्यक कारक हैं सरकारी नौकरी प्राप्त करने के लिए। यदि बलवान सूर्य हैं तो सरकारी नौकरी मिलेगी, यदि साथ में Guru का प्रभाव भी है तो भी सरकारी नौकरी मिलेगी। तो यहाँ देखिए दोनों बातें सिद्ध हो रही हैं। Mangal जो है वो सूर्य की राशि में है, बलवान होकर सूर्य की राशि में है, साथ में दशम भाव में Guru की दृष्टि पूर्ण दृष्टि है। तो इस आधार पर अगर ये देखा जाए तो सरकारी नौकरी का इनका योग जो है वो पूर्णतः सिद्ध हो रहा है कि इनको सरकारी नौकरी मिलेगी। दूसरा ये कि सरकारी नौकरी इनकी IAS की ही क्यों मिलेगी, ऐसा क्या है? तो इसमें देखिए यह है कि क्योंकि सूर्य बलवान है, लग्न में है, दूसरा Mangal, Guru, सूर्य, ये ग्रह जो होते हैं ये आपको सरकारी नौकरी में भी जो टॉप ऑफिशियल्स पद होते हैं, यानी एडमिनिस्ट्रेशन से जोड़ने वाले जो जो ग्रह होते हैं वो यही होते हैं। आप अगर सूर्य से प्रभावित है, Mangal से प्रभावित है, Guru से प्रभावित है, इन ग्रहों का अगर कुंडली में अच्छा एक सामंजस्य बना हुआ है और प्रभावी होकर ये कुंडली में आपके व्यवसाय वाले स्थान से संबंध बना रहे हैं, तो आप एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़े हुए काम में सफलता पाएंगे। तो इसमें क्या है कि देखिए Mangal दशम भाव के स्वामी Mangal स्वयं है। Mangal इनके सूर्य की राशि में यानी द्वितीय भाव में पंचम राशि में सूर्य की राशि में सिंह राशि में बैठे हुए हैं। दशम भाव को इनके Guru देख रहे हैं, तो सूर्य Mangal Guru इनका प्रत्यक्ष एकदम संबंध हो गया। ठीक है, तो यहाँ पे ये चीज़ देखने में आ रही है कि ये एक टॉप ऑफिशियल पद पर, एडमिनिस्ट्रेटिव पद पर रहेंगे।
तो सरकारी नौकरी में रहेंगे तो सरकारी नौकरी में एडमिनिस्ट्रेटिव पद यानी आपके IAS ऑफिसर्स होते हैं। दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पे जो ग्रह योग हैं वो तो अपना रोल प्ले करते ही हैं, लेकिन साथ में एक चीज़ ये भी ध्यान में रखने वाली रहती है कि योगों के साथ में जो आवश्यक ग्रह दशाएं हैं उनका होना भी बहुत ज़रूरी है। यदि कुंडली में बहुत अच्छे योग बने हुए हैं, ग्रह उच्च के हैं, बहुत अच्छे अच्छे गजकेसरी योग हैं और काहल योग हैं, पर्वत योग हैं आदि अच्छे बहुत शुभ शुभ योग बने हुए हैं, लेकिन अगर उन योग कारक ग्रहों से संबंधित दशाएं नहीं आ रही हैं तो उनका फल आपको नहीं मिलेगा। तो इसलिए सही समय पर सही दशाओं का आना भी बहुत आवश्यक होता है। जैसे ये चंद्रमा की महादशा में IAS बने, इनकी जब चंद्रमा की महादशा चल रही थी तब इनको पहली नौकरी मिली, तब ये IAS में इनका सिलेक्शन हुआ। अब देखिए चंद्रमा कहाँ है, चंद्रमा छठे भाव में है जो कि नौकरी का कारक होता है। चंद्रमा गुरु की राशि में है, तो आपने देखा कि कैसे चंद्रमा गुरु नौकरी का और गुरु से संबंध बना रहे हैं। इस कारण से ये देखा जाए कि चंद्रमा की दशा महादशा में इनको नौकरी मिली। ठीक, दूसरा ये कि वर्तमान में ये होम सेक्रेटरी जो बने हैं और उसके बाद फिर ये कैबिनेट सेक्रेटरी बने, जो वर्तमान में कैबिनेट सेक्रेटरी हैं, तो वर्तमान में इनकी गुरु की महादशा चल रही है। ठीक, तो गुरु की महादशा में ये होम सेक्रेटरी भी रहे और साथ में वर्तमान में ये कैबिनेट सेक्रेटरी भी हैं। तो इतने टॉप ऑफिशियल पद पे इनको कौन पहुंचा रहा है? गुरु, ऑब्वियस है, गुरु ही पहुंचा रहे हैं, क्योंकि गुरु इनके कर्म भाव को यानी दशम भाव को पूर्ण दृष्टि से देख रहे हैं और गुरु की दृष्टि बहुत शुभ होती है मित्रों। वो भी अगर सूर्य मतलब लग्न को अगर देखें, जो सूर्य कुंडली है, इसके अनुसार से गुरु जो है इनके, ये एक तो नौकरी कारक है, दूसरे भाग्य कारक हैं, और ऐसे गुरु परम शुभ हैं इस कुंडली में, कर्क लग्न की कुंडली में। और ऐसे गुरु की यदि दृष्टि दशम भाव पर हो जाए तो ये तो एक तो सोने में सुहागा वाली बात है। सरकारी नौकरी है, उस पर भी कैबिनेट सेक्रेटरी हैं, तो गुरु के प्रभाव से ये आगे मतलब इनको उन्नति मिली, ये और बड़े पद पर गए, क्योंकि गुरु जो है वो बड़ा ग्रह है, तो वो और बड़ी चीज़ें करवाता है। बहुत ऐसे व्यक्तियों को मतलब छोटे स्तर पर नहीं रखता है गुरु, अगर इस तरह के गुरु हैं तो इनको बहुत बड़े पद पर इस तरह की उन्नति मिली। तो इसमें यह देखा जाए कि चंद्रमा गुरु मतलब दशाओं में चंद्रमा और गुरु का बहुत ही बड़ा योगदान रहा है इनकी कुंडली में। साथ ही इनकी कुंडली में सूर्य, गुरु और Mangal, इनके योग व्यवसाय निर्धारण में इनका विशेष हाथ रहा है। अब देखिए, होम हो, आपका होम सेक्रेटरी रहे, आपका चतुर्थ भाव में गुरु हैं, तो इन्होंने क्या किया, एक तो कैबिनेट सेक्रेटरी, होम सेक्रेटरी रहे पहले, फिर कैबिनेट सेक्रेटरी। तो होम क्या, चतुर्थ भाव में गुरु हैं, चतुर्थ भाव क्या है, आपका घर का कारक है। अगर एक बड़े देश देश को अगर हम एक घर माने, मतलब एक व्यक्ति माने, तो क्या देश का घर हुआ आपका चतुर्थ भाव, ठीक। तो उसमें क्या हुआ कि चतुर्थ भाव से संबंधित इनको नौकरी मिली, क्या होम सेक्रेटरी मिल गए, बन गए, ठीक है, कैबिनेट सेक्रेटरी बन गए, क्योंकि गुरु जो है आपके ये आपके मतलब नवम भाव के कारक भी हैं, कैबिनेट सेक्रेटरी हो गए। और गुरु सेक्रेटरी यानी सचिव, मंत्री जो जो पद बनता है सचिव, तो इसमें शुक्र और गुरु का विशेष हाथ रहता है। तो देखिए गुरु शुक्र की राशि में भी है, गुरु और शुक्र को सचिव कहा भी गया है शास्त्रों में, गुरु और शुक्र सचिव हैं, सेक्रेटरी हैं। तो गुरु शुक्र की राशि में होकर दशम भाव को देख रहे हैं, तो ये इनको सेक्रेटरी पद पे ले जाते हैं। दूसरा ये कि गुरु से सूर्य केंद्र में है, अगर गुरु को लग्न में मान लें थोड़ी देर के लिए, तो गुरु से केंद्र में सूर्य, सूर्य और बुध दोनों ग्रह बैठे हुए हैं। तो यहाँ शुक्र, यहाँ बुध का विशेष रोल नहीं है, यहाँ पे सूर्य का विशेष रोल है। तो देखिए सूर्य केंद्र में बैठे हुए हैं गुरु से, तो गुरु के ऊपर सूर्य का केंद्रीय प्रभाव पड़ रहा है। तो गुरु सूर्य के प्रभाव से युक्त होकर वहाँ पे दृष्टि डाल रहे हैं आपकी एक नंबर राशि में। तो क्या होगा, ऐसे व्यक्ति को एडमिनिस्ट्रेटिव पावर बहुत बड़े स्तर पे मिलती है। तो इसमें साथ ही इनकी जो ग्रह दशाएं हैं, इनके जो ग्रह योग हैं, ये एक कंप्लीट पैकेज बनाते हैं एक IAS officer बनाने के लिए। साथ ही उनको और पदोन्नति देके एक बहुत बड़े स्तर पे, जो IAS में भी जो सबसे बड़ा स्तर होता है एक सेक्रेटरी का होता है, तो वो सेक्रेटरी लेवल पे इनको ले जाता है, ये ग्रह जो हैं उनको ले जाते हैं। अब यहाँ पे क्या है कि जो भी मित्र हमारे IAS की तैयारी कर रहे हों, तो उनके लिए एक यहाँ पे सीखने वाली बात क्या है कि उनका गुरु, उनका सूर्य, उनका Mangal, ये तीनों ग्रह अच्छे होने चाहिए, सबल होने चाहिए, जिससे कि वो ये IAS एग्जामिनेशन में क्वालिफाई कर सकें, एक IAS officer बन सकें और आगे भी उन्नति कर सकें। तो अब मैंने जैसा वादा किया था कि मैं एक टिप्स आपको दूंगा, तो वो टिप्स ये है कि जिनका भी सूर्य कमज़ोर हो तो वो तांबे के लोटे में जल लेकर, ठीक, उसमें एक गुड़हल का फूल डालें, थोड़ा कुमकुम डालें, थोड़ा गुड़ डालें और भगवान सूर्य नारायण के सामने खड़े होके बारह बार आदित्य द्वादश नाम स्तोत्र का पाठ करें। ये जो पाठ है ये आप सर्च करेंगे आपको गूगल पे मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो उसका पाठ करना है आपको बारह बार। रविवार के दिन से ये प्रयोग शुरू करेंगे और तीन महीने तक निरंतर करते रहना है। तो ये जो जल है उसको लेकर भगवान सूर्य नारायण के सामने खड़े हो जाएंगे, तांबे के पात्र में लेके, उसमें गुड़हल का फूल होगा, थोड़ा कुमकुम होगा, थोड़ा गुड़ होगा और बारह बार आदित्य द्वादश नाम स्तोत्र का पाठ करने के बाद वो जो जल है वो भगवान सूर्य नारायण को अर्पित कर देंगे अपनी मनोकामना बोलते हुए। जैसे आप IAS officer बनना चाहते हैं तो वो अपनी मनोकामना अब बोलते हुए भगवान सूर्य नारायण को वो जल समर्पित कर देंगे। तो ऐसा करने से अगर सूर्य से संबंधित कोई बाधा आपके जीवन में आ रही है जिससे कि आप IAS officer नहीं बन पा रहे हैं तो वो दूर हो जाएगी और आपको अपने जॉब में, अपने काम में और जो आप तैयारियां कर रहे हैं उसमें आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। तो आइए मित्रों अब बात करते हैं उपाय की। अभी हमने सारे योगों के बारे में देख लिया है और किस तरह एक IAS officer बना जाए इन योगों के बारे में भी चर्चा की। तो अब अगर इन ग्रहों से संबंधित कुछ समस्याएं आ रही हों तो क्या करें ऐसा कि हमारे जीवन में इनसे संबंधित बाधाएं दूर हो जाएं और हमको इन ग्रहों का लाभ मिले, जिससे कि जो तैयारी कर रहे हैं वो अपने लक्ष्य को पा सकें। तो इसमें दो चीज़ें हैं, एक धारण करने वाली चीज़ें हैं, दूसरा उपाय है। तो धारण करने वाली चीज़ों में मित्रों ये है कि एक मुखी रुद्राक्ष, ठीक, अगर पंचमुखी रुद्राक्ष की एक माला जिसमें एक मुखी रुद्राक्ष जो है सुमेरु में लगा हुआ, ऐसी माला अगर धारण करते हैं तो इसको धारण करने से गुरु और सूर्य बलवान होते हैं और इससे गुरु सूर्य से संबंधित जो दोष है उनका निवारण हो जाता है। जो रुद्राक्ष लेना मित्रों गोल वाला मिलेगा तो वही वो लेना है, जो एक काजू शेप में आता है वो नहीं लेना है, उसका बहुत विशेष महत्व नहीं है। जो गोल रुद्राक्ष है उसी का विशेष रूप से महत्व होता है। अगर वो नहीं मिल पा रहा है तो बारह मुखी एक रुद्राक्ष, उसको दो मुखी रुद्राक्ष की एक चौवन दाने की माला बनवाएंगे, उसमें लगाकर इसको पहन लेंगे। मतलब एक चौवन दाने की दो मुखी रुद्राक्ष की माला रहेगी जिसमें बारह मुखी जो एक रुद्राक्ष है वो सुमेरु में लगा होगा। तो इस तरह करके वो माला आप धारण कर लेंगे, ठीक है। तो इससे भी गुरु और सूर्य से संबंधित जो समस्याएं हैं वो आपकी दूर हो जाएंगी। साथ ही इसमें एक विशेष उपाय है मित्रों तुलादान का। तो इसमें करना यह है कि अपने टोटल वजन के बराबर आपको गुड़, मसूर, लाल मसूर की दाल प्लस चने की दाल, ये दान करनी है। जैसे मान लेते हैं कि आपका वजन अगर 60 किलो है तो आप 20 किलो गुड़ ले लें, 20 किलो चने की दाल ले लें, 20 किलो लाल मसूर की दाल ले लें और इन सबको आप गुरुवार के दिन या रविवार के दिन किसी भी ब्राह्मण को संकल्प पूर्वक दान करेंगे तो इससे गुरु, Mangal और सूर्य संबंधित समस्याएं दूर होंगी और आपको IAS बनने की तैयारी में जो बाधाएं आ रही हैं वो दूर हो जाएंगी। तो मित्रों जल्दी से आप सब कमेंट करके हमें बताइए कि ये उपाय जो हैं, ये ये जो मैंने इन्फॉर्मेशन अभी आपको दी है, ये आपको कैसी लगी, अच्छी लगी या कुछ इसमें इम्प्रूवमेंट किया जा सकता है, जो भी हुआ आप इसमें कमेंट करके हमें बताइए। एक अनाउंसमेंट भी है कि मैं वीकली एक दिन किसी एक व्यक्ति की कुंडली का एनालिसिस करूंगा फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसके लिए करना आपको ये है कि आपको अपनी date of birth, birth time और बर्थ प्लेस, अपना नाम, अपनी एज और आप क्या करते हैं, ये सारी चीज़ें आपको, और अपनी ईमेल आईडी, ठीक, ये सारी चीज़ें आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। तो हमारी ये श्रृंखला चलेगी। अब आ, मैं कोशिश यही कर रहा हूँ कि जैसे मैं मंडे और ट्यूसडे, वेंसडे और थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे, इन सातों दिनों में एक ज्योतिष के अलग-अलग विषयों पर आपको वीडियोस बना के देता रहूँ। मित्रों मिलते हैं हम आपसे एक अपने नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, एक नई वीडियो के साथ। बने रहिएगा हमारे साथ। तब तक के लिए जय श्री राम।